आईए सुनते हैं शिवानी जी की कहानी चेर स्यरमवरा इसी से उन्होंने लिखा था आत्मिय स्वजनों में तुम ही एक ऐसी हो जिसे मैं निश्चिन्थ होकर अपने जीवन के इस महत्वपूर्ण मोड की साक्षी बुला सकती हूँ इसी पंद्रा को मेरा विवा है उसी दिन संध्या की मेल से हमारा रिजर्वेशन भी हो चुका है ओ तो हनीमून की योजना भी मना चुकी है रजनी दी पर कहां जाएंगी जिस वानप्रस्ती अवस्था में अपना विवार अचा रही थी उसमें तो उन्हें अपना अनिमून बद्रियनात में जाकर मनाना ही शोभा देगा जीवन में पहली बार ऐसे विचित्र विवा का निमंत्रन मिला था इसी से समझ में नहीं आ रहा था कि जाओं या नहीं रजनी दी से मेरे रक्त मास का रिष्टा दूर का होने पर भी रिदय का रिष्टा अत्यंत निकटका था उनकी सौमिता, शान स्वभाव, समय से कुछ पूर्वी पग गए सफेद बालों की गरिमा रूची से पहनी गई साड़ी और उनका पांडित्य मुझे बच्पन से ही प्रभावित करता आया था मेरे कैशोर्य और यौवना वस्था की शायदी कोई असी समस्या रही होगी जिसका उन्होंने अपनी स्निक दिसुलजी हसी मात्र से ही समाधान न कर दिया हो किन्तु आज वही अनुकर्णी अव्यक्तित्व स्वैम मेरे सम्मुक एक दुरू पहेली बनके खड़ा था ऐसा तुमने क्यों किया रजनी दी लोग क्या कहेंगे दूर दूर तक वटफ्रिक्ष की जडों से फैली तुम्हारी चात्र मंडली जिसकी दृष्टी में तुम्हारा अक्षत कौमारी ही तुम्हारे सिफेद बालों पर धरा जंगमगाता बहुमोली राजमुकुट था क्या कहेंगी ये सुनकर नजाने कितने ही अनकहे उप्रा लंभों की तरंगे मेरे अशान चित्त की कगार पर टकरा टकरा कर मुझे विचलित कर उठी रजनी दी ने मुझे निमंत्रनी नहीं भेजा श्रिंगार प्रसाधन सामगरी की एक पूरी लिस्ट मी नत्थी कर दी थी ये सब समान तुम्हें अमीनाबाद में मिल जाएगा बड़ी लाटूश रोडवाली सड़क पर जरीदार जैपुरी नागरा की एक छोटी सी दुकान है बेहग प्यारी कामदार जूतियां उसके शोकेस में सजी रहती है उनी में से छाट कर एक जोड़ी लेती है ना मैंने लिस्ट देखी जवा आलता की शीशी, माग में भरने का कलकतिया सिंदूर काली सुनेली कामदार सुहाक की चूड़ियां लाल नागरा और अभीरी रंग की बनारसी क्रेप सिल्की साड़ी मेरे हाथ की लिस्ट सैसा मेरे कलपना लोक में फड़फडा कर पतंग सी उड़ती दरपन के सम्मुक बैठी रजनी दी को सजाने लगी सफेद बालों के उचे जूड़े पर प्रयतने से टिकाया गया अबीरी बनारसी आचल गटिया से टेड़ी पड़ गई अंगलियों पर जवा आलता की नाखूनी धारी लाल नागरा और सन से सफेद बालों के बीच मांग पर बिकरी कलकतिया सिंदूर की गाड़ी देखा बर्फ से ढकी त्रिशूल की चोटी पर जैसे लाल लाल बुरुण्श बिकरे हो व्यंग से स्वैम ही मेरे हूट टेड़े हो गए जब मेरा विवा हुआ तभी 28 वर्ष की रजनी दी 40 की लगने लगी थी प्राध्यापिका के शुष्क जीवन ने उन्ही दिनों कपोलों की लालिमा को जाडू लगा कर बुहारना आरम कर दिया था पर फिर भी सुर्प गालों की लाल शोई आबा सामान्य ही मलिन हो पाई थी एकदम शौट सिल्की सी चिकनी तवचा थी उनकी इसी से लगता था कि गहरे लाल टूली रेशम को किसी फूहर ग्रहनी ने धो पटक कर फीका बना दिया है किन्तु इधर जब उन्हें देखा तो मन खिन सा हो गया अब तो वो शौट सिल्क फीका ही नहीं पड़ा बहुत दिनों से उपेक्षित किसी पुराने बक्से में पढ़े रेशम किसी सल्वटें भी पढ़ने लग गई थी उसमें बिना इस्त्री किये रेशम से ही उस जुर्यों भरे रेशमी चेहरे को देख कर मैं मूर्खा की भाती फक्से कह भी बैठी थी हाई रजनीदी आप तो एकदम ही बुढ़ा गई अब क्या मेरे रसी कूदने के दिन है री अगले साल पूरे पचास की हो जाओंगी उन्होंने हसकर कहा तो मैं खिसी आ गई क्यसी मूर्ख थी मैं स्त्री होकर भी आज तक इतनी सी बात नहीं हिर्दें अंगम कर सकी संसार की कौन सी स्त्री भला अपने बुढ़ापे का समचार सुनकर प्रसंद होती है किन्तु दोश मेरा उतना था भी नहीं इधर पच्चिस वर्षों में काल चक्र ने आविशक्ता से कुछ अधिकी निर्ममता से रजनी दी को असहाय क्रिकेट गेन साही इधर उधर फेक उनकी धज्जियाएं उड़ा कर रख दी थी उनकी बड़ी बहन खिलो दी तो उनसे सवा साल बड़ी थी पर ना एक बाल सफेद ना एक जुरी चिकने चेहरे पर चमड़ी ऐसी तनी थी कि लगता था अभी अभी कपोलों की हड़ियां बाहर निकल आएंगी तीन-तीन बहुओं का वरन कर चुकी थी पर अभी भी चूना रोड़ कर डोली में बैट जाएं तो चौथी दुलन लगें काठी अकरोट पढ़ाक पढ़ाक दातों में ऐसे पढ़काती थी जैसे मुमफली हो वहीं पर हमारी रजनी दी पिछली बार आई तो भुट्टा खाने को तरस गई दात ऐसे हो गए थे कि तेज हवा का जोका भी उन्हें इधर-उधर हिलाने लगा था जब पिछली बार वो लखनाओ आई तो मैंने ही जिद की अपने दात विशेशग्य से उन्हें नया डंचर बनवा दिया था उसे लगाते ही रजनी दी का चेहरा एकदम ही बदल गया जिस निकधसी की शीतल चाया में में कभी अपने कारेरत जीवन से उप कर पल भर सुस्ताया करती थी वो न जाने कहां विलीन हो गई यही नहीं उनका उच्चारन, चेहरे की गढ़न और कंड स्वर भी न जाने कैसा नकली नकली सा लगने लगा था मुझे तो आज भी यही लगता है कि उस दिन यदि मैंने उन्हें वो नकली 32 न दिलवाई होती तो शायद आज उनका इतना बड़ा सर्वनाश भी नहीं होता बार-बार वो दरपन के सम्मुक जाकर अपने प्रतिविंब को ऐसे निहारती थी जैसे स्वैम ही अपने को न पहचान पा रही हूँ शाम को मिरे साथ बाजार गई तो शोकेस में लटकी एक गहरी बैजनी रंकी कटकी साड़ी पर रीज गई दूसरे दिन पहन कर मुझे दिखाने आई तो मैं प्रशनसा करना भी भूल गई सदा श्वेत परिधान धारन करने वाली रजनी दी की वो भड़कीली साड़ी मुझे असमय वसंत आगमन सी ही बेतुकी लगी थी फिर भुवाली जाते ही उनकी चिठी आई कि मैं उन्हें दो तोले की वैसे ही जड़ाओ कामदार जुमके बनवा कर शीगर बेज दू जैसे मैंने अपनी लड़की को विवाह में दिये थे अपनी किसी चात्रा के विवाह में उन्हें देने थे जुमके बनवाकर मैं भेज भी नहीं पाई थी कि भारी पोचम पल्ली साणियों का ओर्डर आ गया एक नारंगी एक मिजेंटा फिर तो उन्होंने दूले को छोड़कर सब कुछ ही मुझसे मंगवा लिया था स्नेक स्किन का पर्स, मैचिंग चपल, फाइबर के एक से दो जुड़वा सूटकेस, मरदाना नाइट सूट, रेडिमेट कमीजें, लेस लगी नाइटी और हर ओर्डर के साथ एक हिस्याई पंक्ती की कैफियत अवश्य रहती मेरी फला चात्रा का विवाय है, फला कलीक की पुत्री विदेश जा रही है, आदी आदी तब मैं क्या जानती थी कि रजनी दी की सौभागिशाली चात्रा स्वैम रजनी दी ही है, फिर जब एक दिन उन्होंने बड़े ही दुसाहस के साथ एक साथ आदे दरजन चिकन के मरदाने कुर्टों का ओर्डर दे डाला, तब मेरा माथा ठनका, उनकी कौन सी चात्रा भला 48 इंच चिकन के मरदाने कुर्टे पहन कर विदेश जा सकती थी, और फिर तब ही उनके पत्र ने प्रखर रौद्र सूरी की सी तप्त किर्णों से उस रहसिक वहलिका को स्वैम ही सोख लिया था, डॉक्टर प्रदिम्य महता को तुम नहीं जानती, गतवर शचाना की अपने जन्मांतर का पुराना परिचे है, हमारी यही मैतरी, पंद्रा को सुखत सहचरे में परिनत होगी, तुम्हारी उपस्तिती अनिवारे है, ये मेरा निमंतर नहीं आदेश है, तुम्हारी रजनी दी, मुझे लगा कि वर्शो पूर्व का अतीत मुझे फिर अपनी कक्षा मे खीच लाया है, जहां ब्लैक बोर्ड की सम्मुख प्रस्तर मुर्ती सी खड़ी रजनी दी, अपने प्रश्न का उत्तर नपा कठिन मुख मुद्रा बना कर गरज रही है, ख्लास से बाहर चली जाओ मुर्ख लड़की, ये मेरा आदेश है, उनके आदेश को भला उनकी कौन स अदर उदर दोडाई, निश्चे ही रजनी दी, अपनी पुरानी ऑस्टन से मुझे लेने आई होंगी, किन्तु कहें भी कोई नहीं दिखा, तो मैं रोडवेस की बस में बैट गई, बेचारी रजनी दी, शायद अपने असमय के रोमांस में आकन डूबी पड़ी होंगी, कहीं कुछ भूल तो नहीं गई, कुछ लाना मत भूलना, रजनी दी ने लिखा था, तुम तो जानती हो, इस भुवाली में सिवाए बास और कफन के मिलता ही क्या है, ठीक ही लिखा था उन्होंने, बचपन में सुना था, कि तू भुवाली जा, पहार की सबसे भयानक गाली ही है, तब भुवाली नैने इताल और उसके आसपास के ग्रामों का एक मातर शम्शान था, और फिर कुछ वर्षपूर्फ, वहां का सैनिटोरियम ही किया किसी महाशम्शान से कुछ कम भया आवे था, दीरे-दीरे चड़ाई पर हाफती मेरी बस, भुवाली की गिली सड़क पार कर रजनीदी के बंगले से कुछ दूर आकर खड़ी हो गई, एक छोकरे से पहाड़ी दो याल को सूटकेस थमाकर में चलने लगी, बंगले में पहुची तो कोई भी नहीं दिखा, सूटकेस बरामदे में रखवाया, पैसे देकर मैंने कुली को विदा किया, और उस अ एकडम साहबी काइदे से ट्रे लगाती, स्वच प्याले, चमत्ती चमचें, वॉनेट बड़ी गुडिया सी टीकोजी, और ट्रेटिंग का लेस लगा ट्रेकलॉथ, बहुत वर्षों तक ग्रोवर साहब की विद्वा मेम के साथ बंगला लेकर रजनीदी रह रही थी, इसी जाडन से नाक पोचते हैं और उसी से थाली, मुझसे तो भाई, जान बुचकर मक्ही नहीं निगली जाती, वो कहती थी, बरामदा आज भी किसी राजभवन की बरसाती साही दबदब उजला पड़ा था, इसी काट के बरामदे में अपनी पुरानी खंजर सी मशीन पर रज सोटी में लगाने पर उनकी दुबली हतेली का करारा चाटा खाया है, पूरे तीस वर्चों बाद मैं आज उस बरामदे में उनकी सुहाग पिटारी लिए खड़ी थी, भीतर एकदम घुज जाना क्या उचित होगा, हो सकता है उनका भावी सेचर भी भीतर ही बैठा हो, रजनी दी, आजाओ, मैंने एक कदम उठाकर देरी पर धर दिया, अरे हाँ हाँ आजाओ, पर क्या तुम्हें मेरा तार नहीं मिला, आराम कुरसी में मुर्दे सी पसली रजनी दी को देखकर, मैं उनके प्रशन का उत्तर भी नहीं दे पाई, वो क्या रजनी दी ही थी, रं किसी जीवित मानवी की नहीं, निश्प्रान शफ से लटकी बहा है, तब तक मैंने अपने को समाल लिया था, सूटकेस नीचे रख, मैंने हसकर कुरसी उनके निकट खिसका ली, मैं आपका सबसमान लेकर आई हूं रजनी दी, पर ये तो बदाईए हमारे जीजा सहाब हैं क कौन? मैंने बड़े ही स्वाभाविक स्वर में सामान ये रसिक्ता लाने की चेश्टा की? कोई नहीं, मेरे सम्मुख बैटी पचास वर्ष की रजनी दी, जैसे मुख में तुलसी दल लिये, वृत्यु शैया पर दम तोड़ रही असी वर्ष की जराजीन वृद्दा दाद बन गई थी, कुछी पलों में असंखे जुलियों ने उनके करून चेहरे को और भी दैनिये बना दिया था, कोई नहीं, मैं बौकला गई, और चाहने पर भी अपने स्वर की तिक्ता को नहीं चुपा पाई, मैं अपनी ग्रहस्ती की बीसियों उलजने छोड़, गिर्ती मेरे विवार को अभद्र बना रहा था, रजनी दी फिर हसी, और इस बार उनके पोपले मूँ की दंधीन, शिशु की सी हसी एकदम निश्पान थी, सच कह रही हूँ, अंजाने में ठोकर खाकर गिर रही थी, तुम सबकी रजनी दी, विधाता ने बाह पकड़ के रुवार प्रेम ने मुझे अंदी बना दिया था बच्ची, वो अब उत्तेजित होकर बैठी, तो तूटी टेहनियों से उनके जुके कंदे शिथे लोकर बुरी तरा जुक गए, प्रद्युम ने मुझसे बहुत छोटा था, फिर भी जब उसने एक दिन मुझसे कहा, कि वो मुझसे प्रेम करता है, तो पहले मुझे विश्वास नहीं हुआ, किन्तु फिर धीरे धीरे उसकी मुख द्रिश्टी, रस्पगे साथ साथ प्रश्टों के प्रेम पत्र, और उसके अक्षत पौरुश की विजिया का मद, मेरी रगरग में व्याब किया, मेरा अनूठा प्रेमी, तुम्हारा चेहरा ना देखकर भी अधी कोई तुम्हारे दाथ ही देखता, तब भी मैं तुम्हारे चर्णों का दास बन जाता रजनी, और मैं उस त्रिशार्थ पथिक को अपने सौंदरे की खोकली मरीचिका में भटकने छोड़ देती, फिर वो मेरी काली के शराशी की प्रशंसा के पुल बांद कर रख देता, एकदम बंगाल की सुंदरियों किसी सुचिक्कन एश राशी हैं तुम्हारी, और मैं अपने बालों की सुगंद पूर्ण कालमा का रहस, अपने तकी सीमे तरक मुस्कुराती रहती, उफ हमस्त्रिया, कभी कभी स्थान काल की महिमा भुला कर अपने ही हाथों से अपना कितना बड़ा सर्वनाश कर लेती हैं, मैं उसे ही नहीं, स्वयम अपने को भी चलने लगी, तुम तो जानती हो, मैं कभी जूट नहीं बोलती थी, अपनी चात्राओं को मैंने अपने इसी सत्य भाशन के अनुशासन चाबुक से साधा वही चाबो कब मेरे नवीन प्रेम ने मुझसे चीन कर दूर पटक दिया था, और फिर एक दिन हमने निश्चे किया कि हम दोने एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते, विवा की तिथी निश्चे कर मैंने तुम्हें ही सबसे पहले लिखा था, लिखती भी और कैसे, खिलो को लिखती तो शायद वो हवाई जहाज से यहां आकर हम दोनों को गोली से उड़ा देती, सहसा रजनी दी का स्वर चुपी में डूब किया, जैसे कठिन मधुमे का कोई रोगी फिर कोमा में डूब किया हो, फिर मैं अधेर से उन्हें अपने प्रशन की सुईया चुबोती, फिर चैतन्य वस्था में खीचने लगी, उस दिन इत्वार था, रजनी दी ने अपनी दोनों पतली बाएं गोद में धर ली थी, हमने भीमताल की चील में बोटिंग का प्रोग्राम बनाया, दिन भर तो वहाँ आजकल टूरिस्ट तूटे रहते हैं, संधिया पांच बजे तुम्हें लेने अपनी कार में आऊंगा, वो कह गया था, मैंने दिन भर लग कर केक बनाया, मफिन बनाये, उसे भी तुम्हाई तरह मेरे हाथ के बने मफिन बेहत पसंद थे, उन्होंने ऐसे स्वर में कहा, जैसे कोई शोक संतप्त जनिनी अभी अभी गुजरे अपने इक किन्तु उनके सौमे संतनी के से चेहरे पर एक शिकन भी नहीं उभी, जैसे कोई धर्म पर आयना विदेशनी, मृत्यों से पूर्व, किसी पादरी के सम्मुक, निश्कपट आत्म निवेदन कर रही हो, बिंदी लगाने लगी, तो सहसा मेरी श्वास, मेरी हतेली से टकरा कर मुझे किसी दंत मंजन के विग्यापन किसी चेतावनी दे उठी, उफ, कितनी मूर्ख थी मैं, आज अपने जीवन की सबसे महतवून संध्या की आगमनी में भी मैं अपने प्रती कितनी उदासीन रह गई थी, एक बार भी डेंचर नहीं साफ किया था मैंने, पाच बजने म मैं अदुला डेंचर ही पोच कर लगाने लगी थी, कि वो हाथ से फसल कर चिकना चूर हो गया, वही चूर नहीं हुआ बहन, मेरे सौभागी भी उसके साथ ही चिकना चूर हो गया, इससे पूर कि मैं कुछ सोचती, मेरा मुस्कुराता सुदर्शन मंगेतर मेरे सम्मुक पड़े, बदली घिर रही है, कहीं जड़ी न लग जाए, भुवाली की जड़ी क्या चेरपुजी से कुछ कम वेगवती होती है, परिस्तिती की विशमता ने मेरी वानी हर ली थी, किन्तु विवश्ता के आसू, मैं चेश्टा करने पर भी नहीं रोक पाई, कापते होटों बीच शायद उसने मेरी निरी जिड़ा के दंतहीन वेधव्य को देख लिया था, उसका चेरा एकदम फक पड़ गया, वो एक शब्द भी नहीं बोला, पर मैंने सोचा, बहुत छल चुकी हूँ, अब और नहीं चलूँगी, प्रद्युम्न, मैंने हसकर का, जिस दंत पंक् दुए थे, वो मरीची का मात्र थी, मेरे बाल भी सफेद हैं प्रद्युम्न, इसी अप्रेल में मैं पूरी पचास की हो जाऊंगी, मेरी उंगलें गठिया से टेड़ी है, मेरी कमर में हमेशा दर्द रहता है, मेरी छात्राओं में से अधिकांश दादी नानी बन चुकी है और फिर, मैं रोने के बदले जोर-जोर से हसने लगी, जितनी ही बार प्रद्युम्न के हदप्रप चेहरे को देखती, उतनी ही बार एक नई हिस्टिरिकल सी हसी का दौरा मुझे दोरी कर देता, चिष्टा करने पर भी मैं अपनी हसी नहीं रोक पा रही थी, जीवन में कित अगलपन के दोरे से अदमरी होकर चैतन्य हुई, तो देखा मैं कमरे में अकेली हूँ, वो जा चुका था, अपने विचित्र रोमैंस की करुन कहानी सुना, रजनी दी एकदम निढाल होकर फिर आराम कुरसी पर पसर गई, उनकी आखे बं थी और ललाट पर पसीना चलगन लगा था, आखरी बस कितने वजे जाती है रजनी दी, मैंने डरडर कर पूछा, नजाने कैसा भुतहा बंगला लगने लगा था वो मुझे, उनकी नित्य की सवरी ग्रहस्ती में जैसे शच्च सहस्त्र मक्या बिन मिनाने लगी थी, बिना लगा बिस्तर, पूरे कमरे में फ चली जाओं, आखरी बस क्या चली गई होगी, मैंने पूछा और उन्होंने अपने गंजेडी किसी लाल लाल आखों से मुझे घूरा, तो कलेजा हेम हो गया, निश्चही अब वो फिर हो हसने लगेंगी, पाच बजे, उन्होंने क्लान स्वर में कहा, पॉने पाच बजे च अंकोच के अपना परस खोला, एक शीशी निकाल कर दो गोलियां खाई, और गुडी मुडी बने बिस्तर में अलसाई बिल्ली सी घुटने मोड कर लेड गई, नीन की गोली खाए बिना इधर मुझे नीन ही नहीं आती, जा रही हो क्या, उनका अटपटा प्रश्न, उनकी अ चिवानी जी की कहानी चिर स्वयंवरा, सुनने के लिए धन्यवाद